Hello friends, welcome to my YouTube channel Healthy Life. दोस्तों, ड्राई फ्रूट्स को सेहत के लिए कितना फ़ायदेमंद माना जाता है ये हम सभी जानते हैं, लेकिन क्या आप अंजीर खाने के फ़ायदे जानते हैं? जी हाँ, अंजीर एक ऐसा फल है जिसे कच्चा और सूखा दोनों तरह से खाया जा सकता है। फ्रेंड्स, अंजीर को अंग्रेजी में Fig कहा जाता है। दुनिया भर में अंजीर की कई प्रजाति पाई जाती है। इस फल का रंग हल्का पीला होता है, जबकि पकने के बाद हल्का बैंगनी या सुनहरा हो सकता है। अगर बात करें इसमें मौजूद विटामिन के बारे में तो इसमें पोटेशियम, मिनरल, कैल्शियम और विटामिन जैसे गुण पाए जाते हैं, जो शरीर को कई लाभ पहुंचाने में मदद करते हैं। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं अंजीर को खाने से होने वाले फायदों के बारे में। इससे पहले कि मैं आपको अंजीर के फायदों के बारे में बताऊं, आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। और हाँ दोस्तों, अंजीर के बारे में पूरी जानकारी पाने के लिए आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। सबसे पहला फ़ायदा है मोटापा में। मोटापा कम करने के लिए आप अंजीर को अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं, क्योंकि अंजीर एक लो कैलोरी फूड है जो वजन को कम करने में मदद करता है। दूसरा बेनिफिट्स है अस्थमा में। दोस्तों, अस्थमा के मरीजों के लिए फ़ायदेमंद है अंजीर का सेवन, यानी अंजीर खाने से शरीर के अंदर म्यूकस झिल्लियों को नमी मिलती है और कफ साफ होता है। अस्थमा के मरीज इसे दूध के साथ खा सकते हैं। तीसरा बेनिफिट्स है इम्यूनिटी के लिए। अंजीर को इम्यूनिटी के लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है, क्योंकि इसमें विटामिन, पोटेशियम, मिनरल, कैल्शियम की गुण पाए जाते हैं जो इम्यूनिटी को मजबूत करने में मदद करते हैं। चार नंबर बेनिफिट्स है कब्ज में। अगर आपको कब्ज या पेट से जुड़ी समस्या रहती है तो आप अंजीर का सेवन कर सकते हैं, क्योंकि अंजीर में पाए जाने वाले गुण पेट दर्द, गैस और कब्ज की समस्या से राहत दिलाते हैं। फ्रेंड्स, आगे हम जानेंगे पाँच नंबर बेनिफिट्स के बारे में। तो पाँच नंबर बेनिफिट्स है हड्डियों के लिए। अंजीर में भरपूर मात्रा में कैल्शियम पाया जाता है जो हड्डियों को मजबूत बनाने में मदद करता है। अंजीर और दूध का सेवन कर कमजोर हड्डियों की समस्या से बच सकते हैं। छः नंबर बेनिफिट्स है आयरन। अगर आपके शरीर में आयरन की कमी होती है तो अंजीर को अपनी डाइट में शामिल करना अच्छा ऑप्शन होगा। अंजीर और दूध का सेवन करने से आयरन की कमी को दूर कर सकते हैं। सबसे आखिरी और सात नंबर बेनिफिट्स है डायबिटीज़ में। अंजीर में फैटी एसिड और विटामिन पाए जाते हैं जो डायबिटीज़ में मददगार होता है। इतना ही नहीं, अंजीर फल का सेवन इंसुलिन को कंट्रोल करने में मदद भी करता है। तो दोस्तों, ये थे अंजीर से जुड़ी हुई सात महत्वपूर्ण जानकारियाँ। Thanks for watching this video. आपको ये वीडियो कैसी लगी है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। फिर मिलेंगे ऐसे ही नए वीडियो के साथ।